Hello friends, welcome to your channel food good with fun. दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं coughcandy, जिसके लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी तीन से चार चम्मच शहद की, चार से पाँच लौंग, पाँच काली मिर्च के दाने, दो चम्मच चीनी, चार से पाँच तुलसी के पत्ते, एक इंच के लगभग अदरक का रस, आधे नींबू का रस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले एक पैन में हम चीनी डालेंगे, फिर चीनी के बराबर मात्रा में ही पानी डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे अदरक का रस, फिर नींबू का रस। हमने लौंग को पीस लिया है, उसे डाल देंगे, तुलसी के पत्ते, और फिर इस इसे अच्छे से पका लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे शहद, उसे भी साथ में मिला लेंगे और इस पूरे मिश्रण को चार से पाँच मिनट तक अच्छे से पकाएंगे, जब तक कि हमारा यह मिश्रण की चाशनी अच्छे से तैयार ना हो जाए। चाशनी तैयार है या नहीं, इसको चेक करने के लिए हम एक बाउल में पानी लेंगे और चाशनी की कुछ बूंदें इस पानी में डालेंगे। अगर यह चाशनी पानी में घुल जाती है तो हमारा मिश्रण अभी तैयार नहीं है, और अगर यह बूंदें हाथ पर उठाने से आराम से हाथ में आ जाए तो कैंडी बनने के लिए हमारी चाशनी बिल्कुल तैयार है। आप देख सकते हैं कैंडी के लिए यह चाशनी बिल्कुल रेडी है। तो अब हम इस चाशनी को एक बर्तन में निकाल लेंगे। दोस्तों, मैंने इस काली मिर्च का पाउडर भी बीच में मिला दिया था, वो मैं आपको दिखाना भूल गई। अब हम एक ट्रे में बटर पेपर को फैला लेंगे और चम्मच की सहायता से छोटी-छोटी चाशनी की बूंदें इस बटर पेपर पर डाल देंगे, जितनी बड़ी हमें कैंडी चाहिए, कुछ इस तरह से। इसी तरह से हम सारी चाशनी को बटर पेपर पे फैला लेंगे।
और 10 से 15 मिनट ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अभी ये गर्म है तो ये थोड़ी सी फैल रही है। ये देखिए, ये अभी पूरी तरह से ठंडा नहीं हुई है। अब हम एक प्लेट में शुगर पाउडर की लेयर फैला देंगे स्ट्रेनर की सहायता से। अब एक एक कैंडी को हम इसमें से बटर पेपर से अलग करते हुए उसे हाथों की सहायता से कैंडी का रूप देंगे, मतलब गोल गोल कर लेंगे। ये देखिए, इसी तरह से हम अपनी सारी कैंडी तैयार कर लेंगे। अभी ये पूरी तरह से ठंडी नहीं हुई है, इसलिए अच्छे से कैंडी बन जा रही है। अगर हम इसे पूरी तरह से ठंडा कर लेंगे तो ये बिल्कुल टाइट हो जाएगी और कैंडी नहीं बन पाएगी। गुनगुना होने की वजह से ये थोड़ी अभी भी फैल रही है, मगर ठंडे होने पर ये बिल्कुल कैंडी जैसी बन जाएगी। अब हम इसके ऊपर से भी पाउडर शुगर डाल लेते हैं, ताकि जब हम इसे किसी कंटेनर में रखें तो वो एक दूसरे से चिपके नहीं। तो लीजिए, हमारी कैंडी बिल्कुल रेडी है। फ्रेंड्स, यह कैंडी सिर्फ कफ में ही फ़ायदा नहीं करती है, बल्कि यह थ्रोट इन्फेक्शन और डाइजेशन से भी रिलेटेड किसी भी प्रॉब्लम के लिए बहुत अच्छी है। और आज के टाइम को देखते हुए यह इम्यूनिटी बूस्टिंग में भी बहुत हेल्पफुल है। तो प्लीज़ आप भी यह होममेड कैंडी ज़रूर तैयार कीजिए। कफिंग हो या ना हो, आप इसे आज के कोरोना टाइम को देखते हुए रेगुलर एक कैंडी ज़रूर लीजिए। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.